नमस्कार दोस्तों, welcome to power Racer. मैं हूं आपका दोस्त हर्षित और आज फाइनली मैं आपके लिए all new Maruti Suzuki Grand Vitara और all new Toyota Urban Cruiser Hyryder का डिटेल्ड कंपैरिजन लेकर आया हूं। ये दोनों ही गाड़ियां मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में आ रही है। अगर आप बात करेंगे कंपटीशन की तो kia seltos और hyundai creta है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कैसे आपकी नई grand vitara और आपकी नई urban cruiser hyryder Seltos और आपकी क्रेटा के मुकाबले ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपके लिए साबित होगी। साथ ही जो गवर्नमेंट आपको Subsidy दे रही है अगर आप hyryder या फिर grand vitara के हाइब्रिड वेरिएंट को लेते हैं तो वो क्या Subsidy रहेगी। अब देखिए, अगर आप 20 लाख की गाड़ी लेते हैं तो सरकार करीब आपको 3 लाख की Subsidy दे रही है, जो कि मेरी नज़र में इस सेगमेंट को, इस गाड़ी के टॉप एंड वेरिएंट को बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बनाएगी। और साथ ही अगर आप कंपटीशन की बात करें जो कि ये hyundai creta बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपटीशन है, उसकी प्राइसिंग भी अगर आप बेस मॉडल में देखें तो करीब साढ़े दस लाख रुपए, ten point five lakh rupees से स्टार्टिंग होती है। और अगर आप grand vitara की देखें या फिर toyota hyryder की देखें तो वो 9.5 लाख के मार्क से स्टार्ट होगी, यानी कि इसका जो बेस वेरिएंट है वो भी 1 लाख रुपए ज़्यादा आपको इकोनॉमिकल पड़ने वाला है, ज़्यादा सस्ता रहेगा। तो आइए यहां से स्टार्ट करते हैं कंपैरिजन। सबसे पहले हम देखते हैं मारुति की grand vitara ज़्यादा बढ़िया दिख रही है या फिर टोयोटा की अर्बन क्रूजर का डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अगर आप डिज़ाइन सेंस से देखें तो दोनों ही गाड़ियां काफ़ी मॉडर्न बनाई गई हैं, दोनों में ही एक मॉडर्न एलिमेंट कहीं ना कहीं छुपा हुआ है। अगर आप ओवरऑल इसका प्रपोर्शन भी देखें तो जो आपको टिपिकल एक मिड साइज एसयूवी में एक अपना रोड प्रेजेंस आती है, जो एक बोल्ड कैरेक्टर होता है, वो दोनों ही गाड़ियों में मिलता है। अब जो आपकी नई grand vitara आपके सामने है, इसका फ्रंट का लुक थोड़ा सा ज़्यादा बोल्ड रखा गया है, जैसे हमने एक्सएल सिक्स के अंदर देखा है। इवन मुझे इसका फ्रंट का लुक जैसे डिजायर में आपको मिलता है तो वही कुछ थोड़ा बोल्ड कैरेक्टर है। वहीं अगर आप अर्बन क्रूजर को देख रहे हैं hyryder के साथ, उसमें थोड़ा सा आपको एंगुलर दिया गया है, थोड़ा सा एरोडायनेमिक है और थोड़ा सा स्पोर्टी ज़्यादा लग रहा है। साथ ही अगर हम grand vitara की फ्रंट की प्रोफाइल को देखते हैं तो यहाँ पर फ्रंट में आपको काफ़ी हैवी क्रोम का यूज़ देखने को मिलेगा, जो आपको थ्री पॉइंट डी है काफ़ी शानदार लगते हैं। नीचे आपको प्रोजेक्टर एलईडी सेटअप ऑफर किया गया है जो कि बिल्कुल सिमिलर है आपकी hyryder में भी, लेकिन इसका जो फ्रंट का प्रोफाइल है काफ़ी बोल्ड लग रहा है। अब इन दोनों ही गाड़ियों का थोड़ा सा डाउन साइड मुझे एक देखने को लगा कि इनकी जो चौड़ाई है ना, एक्चुअल अगर आप पेपर में देखें वो भी कम है kia seltos और आपकी क्रेटा के मुकाबले, जहां सेल्टॉस में सबसे ज़्यादा चौड़ाई है 1800 मिलीमीटर की, grand vitara में 1795 मिलीमीटर है, 1790 मिलीमीटर क्रेटा की है चौड़ाई, जो कि कम है आपकी विटारा के मुकाबले। और जो hyryder है इसकी चौड़ाई भी सिमिलर है जो कि आपको विटारा देती है, लेकिन इसकी चौड़ाई कहीं ना कहीं अगर आप रियल लाइफ में देखते हैं तो उतनी चौड़ी नहीं लगती है, लेकिन लंबाई काफ़ी अच्छी है। बाकी अगर आप सारे एलिमेंट्स देखेंगे ना फ्रंट में काफ़ी प्रीमियम एलिमेंट्स का यूज़ किया गया है, जैसे किया अपनी टाइगर नोज ग्रिल ऑफर करती है जिसमें बढ़िया सा आपको नर्ल्ड आउट क्रोम दिया जाता है, वही चीज़ इसमें है। थोड़े मॉडर्न फीचर आप देख रहे हैं, 360 डिग्री कैमरा, सुजुकी का प्रीमियम लुकिंग लोगो, यानी कि काम काफ़ी अच्छा किया गया है इस गाड़ी के साथ भी। अगर हम साथ ही देखते हैं ना टोयोटा के अर्बन क्रूजर हाइराइडर को, तो इसका फ्रंट देखिए, जैसा मैंने कहा कि काफ़ी एरोडायनेमिक है, काफ़ी मॉडर्न लगेगा आपको, लेकिन इसकी हाइट कहीं ना कहीं कम लगती है उसके मुकाबले जो grand vitara है, क्योंकि वो थोड़ी बोल्ड बनाई गई है, थोड़ी मस्कुलर है, थोड़ी बॉक्सी टाइप है। लेकिन फ्रंट का लुक इसका टिपिकल जैसे आपको टोयोटा का मिलता है, थोड़ा सा एग्रेशन भरा हुआ, थोड़ा सा मॉडर्न और थोड़ा सा कहीं ना कहीं थोड़ा सा सेडान वाला लुक है इसके फ्रंट में, और उतना कॉम्प्लीमेंट आपको नहीं करेगा जितना आपको grand vitara का लुक देखने को मिला। वहीं अगर आप इसके फ्रंट के लुक को देखते हैं तो यहाँ पर आपको सारा का सारा जो एक प्रीमियम टच है वो मिल रहा है। कुछ क्रोम के बेजल्स दिए गए हैं, एलईडी प्रोजेक्टर ऑफर किया गया है। फ्रंट की ग्रिल में थोड़ा सा अलग चीज़ है, 360 डिग्री कैमरा तो सिमिलर है, लेकिन इसमें ऐसा है कि जो फ्रंट की ग्रिल आप देखेंगे उतनी ओपन नहीं है जितनी आपको grand vitara ऑफर करती है। बाकी क्रोम आप कुछ देखेंगे और फ्रंट में कुछ एक्रेलिक आपको एलिमेंट देखने को मिलेगा, और साथ ही जो टोयोटा का थोड़ा नया लोगो है ना, थोड़ा सा मैट फिनिश में आया है, अच्छा दिखाई दे रहा है। साथ ही जो डीआरएल एलिमेंट है वो भी काफ़ी बढ़िया लगते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि थोड़ा अगर आपको मॉडर्न कैरेक्टर चाहिए तो आप जा सकते हैं hyryder की ओर, और, और अगर आपको थोड़ा सा बोल्ड कैरेक्टर चाहिए तो आप grand vitara को ले सकते हैं। बाकी लुक्स दोनों के बहुत बढ़िया है। अब बात करते हैं अलॉयज़ की, क्योंकि अलॉयज़ में भी थोड़ा डिज़ाइन में चेंज है, बहुत बढ़िया वाले चेंजेस है। यहाँ देखिए साइज़ तो दोनों का सेम है, 215 60 आर 16 का, लेकिन यहाँ पर आपको देखिए ना जो एक्सल सिक्स या फिर बलिनो वैसे ही कुछ डिज़ाइन में अलॉय दिए गए हैं। लेकिन अगर आप इसमें देखेंगे ना, इसमें आपको क्रेटा वाले अलॉय मिलेंगे जो कि वो टॉप एंड मॉडल में देते थे। ऐसा कोई ऑफिशियल क्लेम नहीं है कि क्या है, लेकिन फिर भी बिल्कुल बाई चांस कह सकते हैं कि डिज़ाइन वही सेम आ चुका है जो क्रेटा भी देती है, थोड़ा सा रिजेंबल करना चाह रहा है उसको। और यहाँ पर देखेंगे जो एक्सल सिक्स वाले अलॉय है वैसे कुछ मिलेंगे। बाकी पीछे की अगर आप टेल लैम्प्स की बात करें या फिर जो बाहर की बॉडी लाइट्स है उसमें मारुति ने सच में बढ़िया काम करा है। यहाँ पर देखिए एक बढ़िया सा लाइट बार देने की कोशिश करी है, कुछ यहाँ पर आपको grand vitara का बढ़िया सा एम्बलम है, कुछ आपको पियानो एलिमेंट्स भी देखने को मिलेंगे जो सुजुकी के लोगों को पूरा कवर अप करते हैं और अच्छा लगेगा आपको ज़रूर। साथ ही जो आपकी अर्बन क्रूजर hyryder है इसने थोड़ा मॉडर्न अपील आपको देने की कोशिश करी है। यहाँ पर आपको रैपर आउट डिजाइन मिलने वाला है, थोड़ा सा मॉडर्न लगेगा। एलईडी की जो इंटेंसिटी है वो भी थोड़ी ज़्यादा लगेगी, और जो लोगो वाला पार्ट मैंने आपको बताया ना थोड़ा मैट फिनिश में दिया गया है। आप चलिए चलते हैं बूट की ओर। अब देखिए बूट के वैसे एक्चुअल वॉल्यूम में कोई डिफरेंस नहीं है, सब कुछ सेम है, लेकिन मैं दिखाना चाह रहा था आपको बूट क्या है, तो आपके सामने है पूरा बूट स्पेस। अब ये जैसे दो वेरिएंट में आने वाली है, दो कॉन्फ़िगरेशन में आने वाली है, एक माइल्ड हाइब्रिड एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड। तो ये मैं आपके सामने इसका स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड लेके आया हूँ, जिसमें करीब आपको 0.5 किलोवाट आवर की एनर्जी कैपेसिटी वाली बैटरी मिलने वाली है। तो ये बैटरी कैपेसिटी उतनी ज़्यादा नहीं है कि बहुत बड़ा बूट स्पेस ले ले, लेकिन फिर भी एक अच्छा खासा बूट स्पेस इसने ऑक्यूपाई कर लिया है, जिससे जो एक्चुअल बूट स्पेस है थोड़ा सा कम हो गया है। करीब 353 लीटर के आसपास आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाले वेरिएंट में मिलने वाला है बूट स्पेस, और करीब 450 लीटर के आसपास आपको जो mild hybrid without this battery वाले वेरिएंट होंगे उनमें देखने को मिलेगा। तो उतना बड़ा कोई डाउनसाइड नहीं है, लेकिन अगर आप सेल्टॉस क्रेटा से कंपेयर करेंगे जो 433 लीटर तक बूट स्पेस देते हैं उनके मुकाबले थोड़ा कम आपको लगने वाला है। वही चीज़ आप यहाँ पर देखिए, ये जो grand vitara है ये है आपकी माइल्ड हाइब्रिड वाली, तो इसमें आपको बूट पूरा मिल जाएगा जो मैं आपको 453 लीटर के आसपास का बता रहा हूँ।
तो ये कुछ है। लेकिन यहाँ पर मुझे अच्छी चीज़ ये लगी कि क्वालिटी काफ़ी अच्छी मेंटेन की गई है, कोई ऐसा कुछ नहीं कि कहीं पर कॉस्ट कटिंग आपको देखने को मिले। जो नीचे स्पेयर व्हील है वो भी आपको सत्रह इंच का मिलने वाला है। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये सबसे बड़ी हाईलाइट है जो कि है ऑल ग्रिप टेक्नोलॉजी, जो कि आपको hyundai creta नहीं देती है। तो अगर आप एक all wheel drive mid size SUV लेने की प्लान भी कर रहे हैं तो ये आपके पास बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। पूरा आप नीचे का मैकेनिज्म देख सकते हैं, पीछे का डिफरेंशियल, ये एक्सल आप देख रहे हैं, सस्पेंशन यूनिट आप देखेंगे, मफलर आप देखेंगे, और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है मटेरियल्स की। कोई भी ऐसा कॉस्ट कटिंग या फिर लो कॉस्ट वाली मटेरियल का यूज़ नहीं किया गया है। अगर आप देखें यहाँ नीचे जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला वेरिएंट होने वाला है उसमें पीछे एक स्पेयर व्हील होगा, और क्योंकि वो वाली तो सिर्फ फ्रंट व्हील ड्राइव रहेगी तो उसमें कोई पीछे कोई एलिमेंट नहीं होगा। और आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक और इंपॉर्टेंट बात आपसे शेयर करना चाहता हूं। आप में से काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि हर्षित भाई कुछ ऐसा सॉल्यूशन बताइए ताकि हम अपनी कार के लिए जेन्युइन स्पेयर पार्ट ढूंढ सके। जो भी आप कार में रिक्वायरमेंट है आपकी जेन्युइन स्पेयर पार्ट की, चाहे ऑयल फिल्टर हो, एयर फिल्टर हो, इंजन के माउंट्स हो, Interior के कुछ फिटमेंट्स हो, लाइट्स हो, या फिर जो भी फिटमेंट है, बम्पर्स हो, तो जेन्युइन आपको कहाँ से मिल पाए। तो मैंने भी लोकली काफ़ी सर्च करा, ऑनलाइन भी सर्च करा, तो एक सॉल्यूशन मेरे सामने आया है जिसका नाम है गो मैकेनिक की ऐप। अब गो मैकेनिक के ऐप का नाम आपने काफ़ी सुना होगा, मैंने भी एक्सपीरियंस करने के लिए जो इनका सर्विस स्पेयर किट है वो ऑर्डर कर ली है इस गाड़ी के लिए। ये अपनी गाड़ी है तो सब कुछ आपको दिखाने वाला हूँ, क्या क्या उसके कंपोनेंट है, कैसी क्वालिटी आपको ऑफर कर रहे हैं और क्या सारा कुछ इसमें दिया जाएगा आपको। अब इनकी खास बात मुझे ये लगी कि ये आपको वन डे डिस्पैच की सर्विस दे रहे हैं, होम डिलीवरी आपको मिलेगी अगर आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं। उसके साथ आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट, साथ ही आपका जो नियर बाई रिटेलर्स है, जो भी आपकी लोकल शॉप्स है मैकेनिक की, वहाँ पर भी आपको गो मैकेनिक की सर्विस स्पेयर किट मिल जाएगी। तो गो मैकेनिक का स्पीड इंजन ऑयल आपके सामने है जो कि मैंने फोर लीटर की क्वांटिटी में मंगाया है। अगर आप इसके विस्कोसिटी ग्रेड को देखेंगे तो फाइव डब्ल्यू फोर्टी ग्रेड का मैंने मंगाया है, मल्टी ग्रेड रहने वाला है, फुली सिंथेटिक इंजन ऑयल है। इसकी खास बात यह है कि ये लो टेम्परेचर में भी काफ़ी अच्छा लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है इंजन के इंटरनल कंपोनेंट्स को, जिससे अगर आप इस गाड़ी को बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चलाते हैं या फिर हाई स्पीड में चलाते हैं तो ये सारी कंडीशंस में इंजन्स को काफ़ी अच्छा लुब्रिकेशन देता है। अगर आप इसके सर्टिफिकेशंस की बात करेंगे तो ये B S six emission norms को फुलफिल करता है। जो बी एस सिक्स इंजन्स हैं आप उनमें यूज़ कर सकते हैं इसे। साथ ही जो ए पी आई और जैसो सर्टिफिकेशन है वो भी इस इंजन ऑयल को मिले हुए हैं। साथ ही आप देख रहे हैं गो मैकेनिक का smart shift pro gear oil, जो कि इनका काफ़ी एडवांस गियर ऑयल मैं कहूँगा। जो इंजन ऑयल है वो भी काफ़ी एडवांस है, लेकिन जो गियर ऑयल की बात हो रही है ना, यहाँ पर प्रोटेक्शन काफ़ी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि जो इसका चेंज इंटरवल होता है वो इंजन ऑयल के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी की जानी चाहिए गाड़ी में। अगर आप इसके ग्रेड की बात करें तो ये एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी ग्रेड का है, जी एल फोर सर्टिफिकेशन के साथ है। तो इसकी खास बात यह है कि ये जो आपके इंटरनल गियर्स है उनमें प्रॉपर लुब्रिकेशन मेंटेन करता है, जिससे आपके गियर बॉक्स की जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है। साथ ही बात करते हैं गो मैकेनिक के smart cool anti freeze coolant की, जो कि अपने में ही काफ़ी एडवांस फॉर्मूला है। अब इसकी खास बात यह है ना कि ये इंजन को एक ऑप्टिमल टेम्परेचर में मेंटेन करवाता है। साथ ही अगर आप देखें तो इसमें जो इसका अपना बॉइलिंग पॉइंट है ये है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड का, और जिसका अपना फ्रीजिंग पॉइंट है यह है माइनस फिफ्टीन डिग्री सेंटीग्रेड का, यानी कि अगर आप माइनस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड तक कहीं पर भी ट्रैवल कर रहे हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इंडिया में अगर आप पूरा ओवरऑल देखें ना तो ये इनफ है आपकी गाड़ी के हिसाब से। बाकी इसकी और अपनी खास बात है कि इसमें आपको तीन साल की वारंटी मिलती है, साथ ही इसमें टेस्टिंग की गई है कि इसको आप एक लाख किलोमीटर तक अपने इंजन में यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही यहाँ पर हमें मिला है गो मैकेनिक का ब्रेक फ्लूइड, जो कि डॉट फोर ग्रेड का मैंने मंगाया हुआ है। अगर आप चाहें तो डॉट थ्री भी मंगा सकते हैं। अब इसकी खास बात यह है कि जो इसका बॉइलिंग पॉइंट है ये काफ़ी ज़्यादा हाई है, 245 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी ये यूज़ किया जा सकता है, यानी कि जो इसकी ब्रेकिंग एफिशिएंसी है ये 245 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी कम नहीं होगी, जिससे आप समझ सकते हैं कि जो इसकी ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है ये काफ़ी अच्छी होगी। तो अगर आप ज़्यादा हाई स्पीड रन करते हैं या फिर डाउन हिल ब्रेकिंग आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो ऐसे कुछ जो एडवांस ब्रेक फ्लूइड्स है ये आपकी काफ़ी मदद करेंगे, जिससे ब्रेकिंग आपको ज़्यादा बढ़िया मिले। और साथ ही यहाँ पर मैंने ऑर्डर करी है गो मैकेनिक की वाइपर ब्लेड्स, जो कि आप देखेंगे विजन प्लस सीरीज़ की है। ये इनकी प्रीमियम सीरीज़ में आती है, जिसमें अच्छी क्वालिटी का रबर यूज़ किया जाता है। गो मैकेनिक क्लेम करता है कि इसमें आपको ग्रेफाइट कोटेड जापानीज़ रबर का यूज़ किया गया है, जो कि ज़्यादा बढ़िया आपको वाइपिंग एक्शन देगा। जो आपकी विंड स्क्रीन है वो ज़्यादा क्लीन रहने वाली है। और गो मैकेनिक ये भी क्लेम करता है कि करीब एक लाख साइकिल तक इसको टेस्ट किया गया है, जिससे आप समझ सकते हैं कि एक ड्यूरेबल प्रोडक्ट है ये। और लास्ट में बात आती है गो मैकेनिक के एयर फिल्टर की। यहाँ पर भी मैंने सबसे ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी ऑर्डर करी है, जिसमें आपको मैं देख सकता हूँ ना एडवांस फिल्ट्रेशन टेक्नोलॉजी इनने मेंशन करा हुआ है। और अगर आप सब कुछ इसका डिस्क्रिप्शन देखें तो एयर फिल्टर सिविक आप मेंशन देखेंगे, Price भी काफ़ी रीजनेबल है, सब कुछ आपको इन्फॉर्मेशन इसमें मिलने वाली है। तो उसको मैं सब कुछ ना इंस्टॉल करके आपको बताऊंगा किस तरीके की इसकी पूरी परफॉर्मेंस है। तो अगर आपको जेन्युइन स्पेयर चाहिए तो आपके पास बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, ऑनलाइन आप ऑर्डर कर सकते हैं, आपके घर में डिलीवर हो जाएगा। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर मैंने आपको गो मैकेनिक की ऐप का लिंक ऑफर करा है, वहाँ पर आप इस ऐप को डाउनलोड करिए, एक्सपीरियंस करिए, उसके बाद अपने एक्सपीरियंस हमसे शेयर करिए। तो जो toyota hyryder का रियर का प्रोफाइल है ये सच में एक मैं आपको कहूँ ना थोड़ा स्लोपिंग रूफ लेके चला हुआ है, थोड़ा सा गाड़ी आपको ऐसे लगी गाड़ी की हाइट थोड़ी सी कम है, लेकिन हाइट की कोई कमी नहीं है गाड़ी में। hyryder की जो अपनी हाइट है वो है 1635 मिलीमीटर और जो grand vitara है इसकी अपनी हाइट है 1645 मिलीमीटर, यानी कि विटारा hyryder के मुकाबले 10 मिलीमीटर ऊंची है, यानी कि डिफरेंस तो है दोनों में। पीछे के लुक से ज़्यादा बोल्ड कैरेक्टर आपको विटारा दे पाती है और जो hyryder है थोड़ा सा स्लोपिंग कैरेक्टर देती है, थोड़ी ज़्यादा मॉडर्न आपको लगेगी। साथ ही जो आपकी क्रेटा है उसकी हाइट आप देखते हैं तो बिल्कुल सेम है जो आपकी hyryder है उसकी तरह ही 1635 मिलीमीटर। जो आपकी kia seltos है उसकी हाइट सबसे कम है 1620 मिलीमीटर और जो grand vitara है उसकी हाइट सबसे ज़्यादा है 1645 मिलीमीटर। ग्राउंड क्लियरेंस की बात रही तो 200 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस इंडिया के हिसाब से इनफ है। और आइए अब चलते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के इंटीरियर्स में। इन दोनों के नहीं बिल्कुल सारे ही वेरिएंट में कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पर आपके सामने है जो कि है इसका माइल्ड हाइब्रिड वाला वेरिएंट, जो कि मैं कहूँ कि ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम के साथ आता है। इसमें थोड़े अलग एलिमेंट हैं। ये जो आप एलिमेंट्स देख रहे हैं सारे, ये स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाले वेरिएंट का है, जो कि grand vitara की बात हो रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे ये जो Interior आप नोटिस कर रहे हैं ये है hyryder के स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट की, यानी कि थोड़े बहुत चेंजेस है, लेकिन जो बेसिक मटेरियल है वो सेम है। थोड़े कलर हाईलाइट्स को चेंज किया गया है, कहीं पर आपको शैम्पेन गोल्ड की फिनिश दी गई है, कहाँ पर सिल्वर एक्सेंट है और कहीं पर आपको रिच कॉफ़ी का एलिमेंट दिया गया है। सब कुछ देखते हैं अभी पास से। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं hyryder के जो डोर पैनल है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाले वेरिएंट के, काफ़ी अच्छे मटेरियल का यूज़ किया गया है, काफ़ी स्टडी आपको लगेगा। पियानो ब्लैक एलिमेंट्स अच्छी क्वालिटी है, सॉफ्ट टच मटेरियल भी आपको फुल ऑन एक रिच कॉफ़ी शेड देने की कोशिश की गई है और लेदरेट का यूज़ है। बाकी पूरा अगर आप देखें कैसा मटेरियल क्वालिटी है तो अच्छी है। गाड़ी में टोटल सिक्स स्पीकर मिलते हैं, छः एयरबैग मिलते हैं सभी अगर आप टॉप एंड मॉडल देखेंगे। और साथ ही अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं ये grand vitara का स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला वेरिएंट है। इसमें जो आप गोल्ड शैम्पेन एलिमेंट देख रहे हैं ना, उससे आप पता लगा लेंगे। बाकी छह एयरबैग मैंने आपको बताया। और जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन वाली बात है grand vitara की, वो है इसकी सबसे बड़ी पानोरामिक सनरूफ, जो कि आपको बड़ी लगेगी अगर आप कंपेयर करते हैं hyryder के मुकाबले। बाकी स्टेयरिंग एक और चीज़ देखिए, इसमें आपको कोई भी आ, मैं कहूँ कि डी कट स्टेयरिंग नहीं है, लेकिन सब कुछ दिया गया है। इंफोटेनमेंट के सारे कंट्रोल है, क्रूज कंट्रोल है, हाइट अप डाउन कर सकते हैं आप स्टेयरिंग की, आगे पीछे कर सकते हैं, जो कि अच्छी चीज़ है। ये आप देख रहे हैं hyryder के इंटीरियर्स। इसमें जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट है वो hyryder और जो grand vitara दोनों में आपको सही मिलने वाला है। यहाँ पर आपको जो डिजिटल डिस्प्ले क्लस्टर है वो आप देख सकते हैं सामने, और जो हेडअप डिस्प्ले है वो भी आपको दिया जाएगा। इसमें अभी सब कुछ मौजूद है, कुछ कॉस्ट कटिंग नहीं है। बाकी स्टेयरिंग जो गोल आपको मिल रहा है ये टोयोटा ने अपनी जो यारिस क्रॉस है उससे ऑफर करा है, जो कि मैं कहूँ कि काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। और मुझे ये लगता है कि इस डिज़ाइन के पीछे टोयोटा का बहुत बड़ा हाथ होगा, क्योंकि उनकी जो यारिस क्रॉस है उसमें भी सेम ऐसा स्टेयरिंग आता है। वैसे ही गाड़ी में 360 डिग्री कैमरा मिलता है, जिसको आप अपने हिसाब से कैसे भी गाड़ी की 360 डिग्री सराउंडिंग देखेंगे। अब ये जो नौ इंच की स्क्रीन है ये दोनों ही गाड़ियों में आपको मिलने वाली है। एक में आपको सुजुकी कनेक्ट का सपोर्ट मिलेगा, एक में आपको टोयोटा कनेक्ट का सपोर्ट मिलेगा। दोनों ही आपको कनेक्टेड फीचर ऑफर करने वाली है। बाकी फंक्शनैलिटी सारी कुछ है इसमें, अगर आप देखना चाहें तो मैं वीडियोस बनाने वाला हूं। बाकी अब बात करते हैं इसकी पानोरामिक सनरूफ के ऊपर। पानोरामिक सनरूफ बहुत बड़ा एक मुद्दा बन गया इंडिया में, कौन सी गाड़ी आपको देती है, कैसा देती है। होने को hyryder का भी जो पूरा एक ओपनिंग एंगल है काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो grand vitara है वो थोड़ी ज़्यादा बढ़िया आपको लगने वाली है। साथ ही एक और चीज़ मैंने नोटिस करी कि जो टोयोटा hyryder के Interior है ये उसको थोड़े से ज़्यादा प्रीमियम फील करवाते हैं, मतलब जो कलर सिलेक्शन है इनकी तरफ से ये थोड़े ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं अगर आप विटारा से कंपेयर करेंगे। साथ ही अगर आप पानोरामिक सनरूफ को बाहर से देखते हैं तो यहाँ से भी बहुत अच्छा व्यू आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी बड़ी ओपन होती है। उसी के साथ अगर मैं आपको यहाँ पर ले चलूँ विटारा की ओर दोबारा से, जो कि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला वेरिएंट आपके सामने, इसमें थोड़े से ना डार्कर एलिमेंट यूज़ किए गए, थोड़ा ब्लैक शेड है, जो शैम्पेन आपको गोल्ड का यूज़ दिया गया है वो थोड़ा प्रीमियम ट्रीटमेंट देने की कोशिश की गई है। लेकिन जो टोयोटा ने काम करा है वो भी काफ़ी अच्छा है, वो भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। अब इस गाड़ी की एक खास बात है कि जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है उसको आप 25 किलोमीटर तक सिर्फ बैटरी मोड में चला सकते हैं और गाड़ी बिल्कुल साइलेंटली चलने वाली है, जैसे एक इलेक्ट्रिक गाड़ी चलती है। और आप चाहे तो उसको ड्राइव मोड में कर दीजिए, साथ ही अगर आप इसका ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम लेंगे जिसमें आपको मारुति सुजुकी का इंजन मिलेगा के फिफ्टीन सी सीरीज़ वाला, उसमें आपको केवल मैनुअल के साथ ऑल ग्रिप टेक्नोलॉजी मिलेगी, सारे फंक्शनैलिटी है जो एक ऑल व्हील ड्राइव गाड़ी में आपको चाहिए। और अगर आप बजट के हिसाब से भी देखें तो करीब 15 लाख के रेंज में आपको एक ऑल व्हील ड्राइव गाड़ी मिलेगी। बस एक डाउन साइड है कि सिर्फ आपको मैनुअल दिया जाएगा, ऑटोमेटिक का कोई फंक्शन नहीं है। लेकिन पूरा अगर आप पैकेज देखें तो काफ़ी सही है। अगर आप उसी के साथ यहाँ इसकी फंक्शनैलिटी देखना चाहते हैं तो मैंने वीडियोस बनाई हैं, स्नो मोड है, स्पोर्ट्स मोड है, साथ ही इसमें एक लॉक मोड और उसी के साथ एक ऑटो मोड का फंक्शनिंग भी दी गई है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको टॉगल कर सकते हैं। और जो इसका लॉक मोड है वो सबसे सही आपको लगेगा। जब आप स्नो मोड के साथ लॉक मोड इंगेज करेंगे तो आपकी गाड़ी अगर कहीं भी फंसी हुई है तो वो ईजिली निकलने वाली है। और एक और अच्छी चीज़ है कि जो ऑल व्हील ड्राइव वाला सिस्टम है उसमें आपको सनरूफ का फंक्शन भी दिया है, लेकिन सिर्फ मैनुअल है, ऑटोमेटिक का फंक्शन नहीं है, बस एक कमी है। लेकिन सनरूफ का जो पूरा अपर्चर है वो थोड़ा एक प्रीमियम फील करवा रहा है। देखिए इसका थोड़ा ना थोड़ा बड़ी लगेगी, अब वो कैसे है कभी नाप के मैं दिखाऊंगा, लेकिन लग ऐसा रहा था कि grand vitara ज़्यादा बड़ी ओपन हो रही है। अब ऐसा क्यों हो रहा है बाद में देखते हैं। बाकी ये आप देखेंगे ना आर्मरेस्ट थोड़ा सा स्लाइडेबल फंक्शन दे रहा है। जो सीट्स का मटेरियल है दोनों में सेम है जो grand vitara hyryder है। तो अगर आप मुझसे डिफरेंस पूछेंगे Interior में तो इन दोनों में ही आपको जो डिफरेंस मिलेगा hyryder और grand vitara में वो है इनकी Interior की कलर थीम में। मारुति ने थोड़ा डार्कर शेड का यूज़ करा है ब्लैक शेड में, और टोयोटा थोड़ा यूज़ कर रही है ब्राउन शेड का, जो कि थोड़ा प्रीमियम लग रहा है। साथ ही अगर आप सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी फीचर भी दोनों ही गाड़ियों में सिमिलर मिलने वाले हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। उसी के साथ आप बात करते हैं सबसे मेन टॉपिक की, जो कि है इसका स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड जो कि टोयोटा ने दिया है, साथ ही जो माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम है जो कि सुजुकी की तरफ से आया हुआ है। इस गाड़ी की अपनी कैपेबिलिटीज़ है कि ये गाड़ी 25 किलोमीटर तक सिर्फ इलेक्ट्रिक मोड में चल सकती है। इसके लिए इसमें इंजन भी ऑफर किया गया है, आपको इसमें मोटर भी ऑफर की गई है, पीछे एक बड़ी बैटरी दी गई है जो कि कंट्रोलर के थ्रू सब कुछ मैनेज कर रही है। अभी देखते हैं क्या कुछ है। तो ये अभी आप देख रहे हैं toyota hyryder का स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड सिस्टम, जो कि सिमिलरली आपको मारुति सुजुकी की grand vitara भी ऑफर कर रही है। मैं कहूँ इस सिस्टम की अपनी खास बात यह है कि ये सबसे पहले तो एक पैरेलल हाइब्रिड सिस्टम है, यानी कि इसमें इंजन भी पावर दे सकता है और जो बैटरी है वो भी सेपरेटली पावर देगी आपकी मोटर्स को। इंजन और मोटर एक साथ भी काम कर सकते हैं यहाँ पर, जिससे मैं कहूँ कि ज़्यादा बढ़िया टॉर्क यहाँ पे निकल के आ रहा है। अब ये जो टोयोटा का इंजन है ये 1500 सीसी का है, 1.5 लीटर का इंजन है और केवल 3 सिलेंडर इंजन है। तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिए कि ये 3 सिलेंडर इंजन है, लेकिन एनवीएच और जो वाइब्रेशन वाले इश्यूज हम नॉर्मली इंडिया में देखते हैं वो इसमें मुझे देखने को नहीं मिला। ये जो आप नॉर्मली बैटरी देख रहे हैं ये ऑक्सिलरी बैटरी है, जो मेन बैटरी है वो पीछे रखी गई है, जिसकी अपनी कैपेसिटी है 0.5 किलोवाट आवर की रेंज में। जैसे कि मैंने जो इनकी यारिस क्रॉस आती है उसमें भी सेम सेटअप आता है, तो वहाँ के हिसाब से भी डाटा देखा है। अभी टोयोटा इंडिया ने हमें रियल डाटा नहीं ऑफर करा है, लेकिन ये बैटरी की इतनी ताकत है कि ये इस गाड़ी को बिना इंजन को चालू किए भी 25 किलोमीटर तक चला सकती है। इस बैटरी की अपनी वोल्टेज है 177.6 वोल्ट्स की और इसमें टोटल 48 सेल लगाए गए हैं जो इंडिविजुअली वोल्ट बनाते हैं 3.7 वोल्टेज।
वो 177 वोल्ट 177 वोल्टेज एक थ्री फेज के इन्वर्टर को जाती है, जो कि 580 वोल्ट बनाता है। और जो इस इंजन के साथ एक जनरेटर लगा गया है, एक जनरेटर और एक मोटर का सेटअप लगाया गया है, वो 580 वोल्ट इस मोटर को दी जाएगी, जो कि इंजन के साथ ही कपल किया गया है, और फिर वो एक सीवीटी ट्रांसमिशन के थ्रू आपकी गाड़ी को मूव करने वाला है। इसमें कोई भी मैनुअल का ऑप्शन नहीं आएगा। ऑटोमेटिक में आपके पास केवल ई सीवीटी का ऑप्शन है, जो कि नॉर्मल सीवीटी है। बाकी सारी कंट्रोलिंग काफ़ी समझदारी से की जाती है और कोई भी ऐसा लूप होल आपको कहीं भी नहीं देखने को मिलेगा। बाकी जो ये इंजन आपके सामने है, ये टोयोटा का 1.5 लीटर का टीएनजीए प्लेटफॉर्म के ऊपर बना थ्री सिलेंडर का एटकिंसन साइकिल के ऊपर काम करने वाला इंजन है। इसकी अपनी पावर फिगर बहुत कम आपको लगेगी, 91 हॉर्स पावर केवल बनाता है और 122 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क है। लेकिन जो इसके साथ मोटर दी गई है वो अलग से अपने 79 हॉर्स पावर बना सकती है और 141 एनएम का टॉर्क बनाएगी। अब जैसे ये एक पैरेलल हाइब्रिड सिस्टम है तो ये मोटर और आपकी जो इंजन दोनों एक साथ पावर डिलीवर कर सकते हैं, तो जो रियल पावर बाहर निकलेगी वो 114 हॉर्स पावर निकलेगी, 114 हॉर्स पावर और 141 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क दोनों मिलके बनाएंगे, जो कि एक सीवीटी ट्रांसमिशन के थ्रू आपके पहियों में जाएगी। यानी कि सेम पावर है जो कि आपकी kia seltos की आईवीटी वेरिएंट बनाती है पेट्रोल वाली, तो वो कोई डिफरेंसेस नहीं है। लेकिन इसका जो सबसे ज़्यादा बढ़िया पॉइंट लगा मुझे, अगर आप grand vitara की बात करें या फिर टोयोटा hyryder स्ट्रॉन्ग जो हाइब्रिड है, जो माइलेज फिगर है वो सबसे अच्छे है, 27.97 kmpl, लगभग आपको 28 kmpl का माइलेज कंपनी क्लेम कर रही है और रियल लाइफ में करीब 22 से लेकर 24 का माइलेज बहुत इजीली आपको दे सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं जो दूसरा इंजन ऑप्शन आपको दिया जाएगा जो कि सुजुकी के द्वारा ऑफर किया गया है, ये इनका के फिफ्टीन सी सीरीज का dual jet dual VVT petrol engine है। ये फोर सिलेंडर का पेट्रोल इंजन है, तो कंपैरेटिवली आपको ज़्यादा रिफाइंड फील होगा, लेकिन ये केवल आपको माइल्ड हाइब्रिड के साथ मिलेगा, जो कि नॉर्मली एक आईएसजी जनरेटर होता है। लेकिन इसकी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने ये ब्रेजा एक्सएल सिक्स इन गाड़ियों में देख चुके हैं। परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, 103 हॉर्स पावर और 136 एनएम का टॉर्क बनाने वाला है। इसकी सबसे अच्छी खास बात यह है कि करीब 21 kmpl का माइलेज मारुति या फिर टोयोटा इसके लिए भी क्लेम कर रही है। ऑटोमेटिकली करीब ट्वेंटी के एम पी एल का कर रही है और करीब नाइनटीन के एम पी एल का आपकी जो ऑल ग्रिप सिस्टम है, जो कि ऑल व्हील ड्राइव मैनुअल होगा, उसके लिए देने वाली है। तो मतलब फ्यूल इकोनॉमी के हिसाब से भी ये सेल्टॉस और जो आपकी क्रेटा है उससे ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है और जो रनिंग कॉस्ट है इन गाड़ियों की बहुत कम रहने वाली है उनके मुकाबले। साथ ही एक नज़र डालते हैं इसकी सेकंड रो सीट्स के ऊपर। यहाँ पर मुझे एक चीज़ अच्छी इसमें लगी कि इसमें आपको सीट की कुशनिंग काफ़ी अच्छी दी गई है। साथ ही जो एयरबैग का सेटअप आप देखेंगे ना, फ्रंट ड्राइवर सीट में ये दिया गया है, तो टोटल सिक्स एयरबैग का सेटअप है। साथ ही जो कुशनिंग वाला पार्ट है अच्छा दिया गया है, जैसे बलेनो में भी आपको बड़े बड़े हेडरेस्ट मिलते हैं ना, वही कुछ रेप्लिकेट किया गया यहाँ पर। अब यहाँ पर से देखिए डोर पैनल से, तो यहाँ पर आपको ब्लैक प्लास्टिक दिखेगा। इसमें थोड़ा जो ये रिच कॉफ़ी शेड वाला ब्राउन शेड का लेदर है वो आपको यहाँ नोटिस करेंगे। बाकी टोयोटा में ज़्यादा यूज़ किया गया है सब चीज़ों का, जिससे गाड़ी थोड़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। जैसे टाटा की हैरियर है ना, थोड़ी बढ़िया लगती है, वही वाली चीज़ है। बाकी इनग्रेस इग्रेस ठीक लगेगा आपको, कोई डिफरेंस नहीं है दोनों गाड़ियों में। अभी पीछे एक ग्लास भी इन्होंने ऑफर करा है जहाँ पर थोड़े क्रोम हाईलाइट्स भी दिए गए हैं, तो उससे थोड़ा प्रीमियम लगेगा। ये जो आप सीट्स देख रहे हैं थोड़ी सी आपको वन टच रिक्लाइन के फंक्शन के साथ ऑफर की जाती है। पीछे एसी वेंट ऑफर किए गए हैं, कुछ आपको यूएसबी के सारे चार्जिंग स्लॉट्स आप देख सकते हैं। साथ ही जो आपकी टोयोटा की hyryder है वो भी सारे सेम फंक्शन आपको ऑफर कर रही है जो grand vitara दे रही है। अच्छा खासा यहाँ पर भी आपको पूरा लेग रूम मिलने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। उसी के साथ जो सीट में हल्का सा फोल्ड का फंक्शन है ना, टिल्ट करने का, वही चीज़ दी गई है। कप होल्डर के सारे स्पेसिंग सब कुछ सिमिलर है, यानी कि गाड़ियाँ काफ़ी प्रैक्टिकल बनाई है इंडिया के हिसाब से। लेकिन जो मेन मुझे चीज़ लगी ना, अभी जो आपको इंडियन गवर्नमेंट यहाँ पर Subsidy ऑफर कर रही है, अगर आप इसके स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट को लेते हैं तो वो इसको बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी डील बना सकती है। अभी इंडियन गवर्नमेंट आपको टोटल थर्टीन स्टेट्स के अंदर फिफ्टीन परसेंट तक Subsidy ऑफर कर सकती है, जहां पर अपर कैप है तीन लाख तक आपको Subsidy मिल जाएगी। अगर आप नॉर्मली लेते हैं बीस लाख की अगर आप गाड़ी लेते हैं तो अगर आप उसको मान लीजिए फिफ्टीन परसेंट अगर आपको उसके एक्स शोरूम में Subsidy मिल जाती है तो करीब तीन लाख की वैल्यू बनती है। करीब 2.9 लाख रुपीस का सम आपका डिडक्ट हो जाएगा, यानी कि 20 लाख की गाड़ी लगभग आपको 17 लाख एक्स शोरूम कॉस्ट करने वाली है, जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बाई बन जाएगी। अगर आप नॉर्मली इसे कंपेयर करने चलते हैं आपकी क्रेटा या फिर सेल्टॉस के डीजल ऑटोमेटिक्स के साथ या फिर जो टॉप एंड वेरिएंट्स है, तो वहां पर आप देखिए डीजल में कोई भी आपको Subsidy नहीं है। और साथ ही एनसीआर जैसे रीजन में केवल 10 साल की वैलिडिटी है, और अगर आप स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड देखते हैं तो वहां पर पूरी 15 साल की वैलिडिटी है और उसकी रनिंग कॉस्ट भी डीजल के मुकाबले कम ही आने वाली है, क्योंकि कंपनी अगर 27.97 के का माइलेज क्लेम कर रही है तो लगभग 23 से लेके 22 का माइलेज तो ईजिली गाड़ी देगी। मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी ना ये Subsidy वाली कि 15% तक आपको Subsidy मिल जाएगी एक शोरूम में, लेकिन वो स्टेट्स काफ़ी लिमिटेड है, अभी हर एक स्टेट में नहीं मिल रहा है। केवल अभी तेरह ही ऐसे स्टेट सामने आए हैं जो कि अपने से दे रहे हैं, जिसमें आपको हरियाणा का नाम सामने आ रहा है, कर्नाटका का नाम सामने आ रहा है, गुजरात का आ रहा है, तेलंगाना का आ रहा है। बाकी और भी जो जो स्टेट्स इसमें सामने आएंगे वो मैं आपसे बाद में अपडेट करूंगा। लेकिन अगर इसको PAN India एक सा कर दिया जाता तो बहुत बढ़िया हो सकता था। और करीब तीन लाख तक की कैप है, यानी कि अगर ज़्यादा महंगे मॉडल भी चले गए फिर भी तीन लाख तक आपको मैक्सिमम रिबेट यहाँ पर मिल सकता है, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है। साथ ही अगर हम प्राइसिंग्स की भी बात करेंगे तो जैसे Maruti Suzuki Grand Vitara की प्राइसिंग लीक भी हुई है कि करीब साढ़े नौ लाख रुपए में उसका सिग्मा वेरिएंट आ जाएगा। और अगर मैं पूरी प्राइसिंग आपसे शेयर करूं तो एक बार मेरे जो एक्सपेक्टेशन है वो आप देखिए ना, बेस मॉडल में सिग्मा वेरिएंट है, उसमें कोई भी ऑटोमेटिक नहीं है, तो 1.5 जो माइल्ड हाइब्रिड है वो साढ़े नौ लाख रुपए में आपको कॉस्ट करेगा। उससे ऊपर जो डेल्टा वेरिएंट है वो ग्यारह लाख के आसपास माना जा रहा है, मतलब उसमें भी यूजफुल सारे फीचर है। और वही जो ऑटोमेटिक है छह स्पीड का टॉर्क कन्वर्टर वो आपको साढ़े बारह लाख रुपए मिल जाएगा। अभी ये सारे माइल्ड हाइब्रिड इंजन की बात हो रही है, कोई भी वैसा इंजन नहीं है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला, वो ऊपर के दो स्पेशल वेरिएंट में मिलेगा, उसकी बात करेंगे। अब देखिए जीटा जो वेरिएंट है वो बारह लाख एक्सपेक्टेशन लाए गए हैं और साढ़े तेरह के आसपास उसका ऑटोमेटिक है। अल्फा में देखेंगे करीब साढ़े तेरह लाख रुपए के आसपास उसका एक्सपेक्टेशन आ रहा है, पंद्रह लाख रुपए वो टच करेगा ऑटोमेटिक में। और जो अल्फा का ऑल व्हील ड्राइव होगा वो साढ़े पंद्रह लाख रुपए में आपको ऑफर किया जा सकता है।
उसमें कोई भी ऑटोमेटिक नहीं है, तो सिर्फ यही रहा जो उसका माइल्ड हाइब्रिड वाले की बात। लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड चाहते हैं तो वहाँ पर आपको जीटा प्लस में ऑफरिंग दी गई है जो कि सत्रह लाख के आसपास कॉस्ट कर सकता है, और जो अल्फा प्लस होगा वो एटीन लाख के आसपास करेगा। उसमें भी देखेंगे अगर आप Subsidy के हिसाब से तो करीब आपको दो लाख के प्लस तक Subsidy इसमें मिल जाएगी। फिफ्टीन परसेंट आपको मिलने वाला है अठारह लाख का, जो कि मेरी नज़र में काफ़ी सही ऑफरिंग है, काफ़ी वैल्यू फॉर मनी बाय बनाएगा। एक और चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये जो अभी गवर्नमेंट सब्सिडियाँ दे रही है ये बिल्कुल लाइफ टाइम नहीं रहने वाली है, ये कुछ ही टाइम तक रहेगी। मतलब उसके बाद कुछ समय के बाद जैसे जैसे इसकी सेल्स बढ़ती जाएंगी ये सारी जो Subsidy या रिबेट है ये सरकार वापस ले लेगी। तो अगर आप इस गाड़ी में जेन्युइनली चाहते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड गाड़ी आप ले तो ज़रूर जल्द से जल्द ले सकते हैं, क्योंकि फिर गवर्नमेंट अगर Subsidy हटा देगी तो करीब दो से तीन लाख रुपए का नुकसान आप ही का है। बाकी अपनी ओपिनियन हमें बताइए। जो hyryder है उसकी प्राइसिंग भी बिल्कुल सिमिलर रहेगी, करीब साढ़े नौ लाख रुपए से लेके अठारह लाख की रेंज में। ये उम्मीद जताई जा रही है कि जो hyryder है वो अब grand vitara से थोड़ी सस्ती पड़ने वाली है, क्योंकि फीचर फ्रंट में थोड़ा सा grand vitara आगे की ओर निकलते हुए दिख रही है, और जो उसको थोड़ा प्रीमियम अपील है, थोड़ा सा जो नेक्सा की ऑफरिंग के साथ वो आएगी, तो वहाँ पर जो मारुति है पूरी कोशिश कर रही है कि इस बार जो आपकी विटारा grand vitara है उसको थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम प्लेस किया जाए। तो आज का कंपैरिजन तो यही रहा कि फीचर फ्रंट में थोड़ा grand vitara आगे की ओर निकल रही है, उसके साथ जो सेल्टॉस और क्रेटा है उनके पास जो डीजल का ऑप्शन है ना वो उसको सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट दे रहा था। लेकिन यहाँ पर जो गवर्नमेंट सब्सिडियाँ लेके आई है इससे हमें एडिशनली ये हेल्प मिलेगी, अगर हम मारुति grand vitara या फिर toyota hyryder इनके स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट को भी लेने की सोचे तो हम ले सकते हैं, ज़्यादा इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी रहेगा और रिलायबिलिटी वाइज भी कोई इशू नहीं है। अब वारंटी साइंस में हाँ ये बात सामने है कि जो आपकी hyryder है ये थोड़ी ज़्यादा वारंटी देगी, लेकिन अभी grand vitara की वारंटी सामने नहीं आई है। साथ ही इन दोनों ही गाड़ियों की जो डिलीवरीज है ये दिवाली से पहले स्टार्ट कर दी जाएगी। मोस्ट प्रोबेबली आपको अक्टूबर तक ये दोनों ही गाड़ियां डिलीवर होते हुए दिखेंगी। बाकी उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई। मेरी नज़र में अभी आपको जो आपकी नई विटारा है या फिर जो hyryder है इनको चूज़ करना चाहिए। हाँ, अगर इन फ्यूचर क्रेटा या फिर सेल्टॉस का फेसलिफ्ट आता है, कुछ नए सेफ्टी फीचर नए स्टैंडर्ड्स के ऊपर वो आती है, कुछ एडिशनल आपको ऑफर करती है, तो ज़रूर आपको कंसिडर करना चाहिए। बट अभी एक नई टेक्नोलॉजी आपको Subsidy के साथ मिल रही है, तो अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप ज़रूर लीजिए grand vitara या फिर hyryder के स्ट्रॉन्ग वेरिएंट्स को। मिलता है ऐसी और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, गुड बाय।